नमस्कार आप देख रहे हैं टोटल टीवी मैं हूँ सौरप जोहरी हमारी खास पेशकश में आपका स्वागत है इस बैठक को काफी एहम माना जा रहा है। टिकटो को लेकर किस तरीके से रणनीती बीजेपी की रहेगी और खास कर ऐसी इस्तिती में जब 10 साल तक सत्ता में रही पार्टी और उसके बाद एंटी इंकम्मेंसी एक बड़ा फैक्टर बनकर प्रदेश में उबर रहा है पार्टी के लिए बड़ी चुनोती बड़े इसतर पर फिर बदल किये गए मुख्यमंत्री का चहरा बदला गया उसके बाद तमाम तौर पर योजनाए गोशनाए की गई लोगों से कनेक्ट होने की भी पार्टी लगा थार कोशिश कर रही मेरा थन तैयारिया अब आगे की रड़नीती क्या होगी तिकेट वितरन क्या पार्टी के लिए आसान होगा क्योंकि कुछ शेतर ऐसे भी है जहापर एक सीट के लिए तीन तीन दावेदारय 스ट पार्टी के सामने क्या कुछ रणीती पार्टी बनाएगी किस तरीके से आगे की डग़र विधा पार्टी के सामने क्या कोच और अन्नीती पार्टी बनाएगी किस तरीके से आगे की डगर विधान सभा की आसान होगी क्या क्या चुनोती कॉंग्रस पेश कर सकती है तमाम सवाल जिनके जबाब तलाशने की कोशिश करेंगे हमारे से होगी हमारे सब मौझूदे हैं हिसार से एसेट एडिटर डॉक्टर महिश्कुमार, पानीपस से एसेट एडिटर दिवन कुथूरियावरिस पत्तकार वीरिन सोनी जी हमाई साथ चर्चा में रहेंगे। आप साभी के साथ मैं चर्चा को आगे बढ़ाओं। लगने उसे बहले एक रिपोर्ट दिखाते हैं। रिपोर्ट देखें फिर करेंगे चर्चा की शुरुआत। प्रभारी सतीश पुनिया और सह प्रभारी विपलब देव और सुरिंद नागर सहीत सभी बड़े निता शामिल होंगे। आज की इस बैटक में जीपी नड़ा भी शामिल हो सकते हैं। बीजी भी क्योंकि पिछ्टे दस सालों से सत्त में हैं। ऐसे में उसके खिलाफ एंटी इनकमेंसी फेक्टर बड़े पैमाने पर हावी है। पार्टी से धहन में रखते हुए टिक्टों को लेकर विशेश सतर्ता बरत रही है। मिली जनकरी के मताबिक पार्टी उनी उम्मीद्वारों पर दाव लगाने की तैयारी कर रही है। जिनकी फिल्ड में मौझूदगी सही पैमाने पर है। पार्टी उम्मीद्वार की विनेबिलिटी फेक्टर को लेकर भी बड़े पैमाने पर विचार कर रही है। केंदे चुनाव समिती से पहले आज होने वाली बैठेक में उन सभी नामों पर गंभीरता से विचार होने की संभावना है। बारती जंता पार्टी विधांसबा चुनाव जीतने के लिए हर संभव प्रयास करने की तैयारी में है। बीजेपी अपने कई संसद रह चुके और संसद के चुनाव हाने वाले को भी मैदान में उतार सकती है। इन उमिद्वारों में प्रमुक तौर पर जिन लोगों का नाम शामिल है उनमें पूर्व संसद सुनिता दुगगर, अर्विन शर्मा, अशोप तमर, रमिश कौशेक और कई दूसरे नाम भी शामिल हो सकते हैं। ऐसा नहीं है कि पार्टी पहली बार अपने पूर्व संसदों या संसद उमिद्वार रहे लोगों को चुनाव लड़नने के तैयारी कर रही है। इससे पहले आली में संपन हुए पांच रज्यों के चुनाव में भी पार्टी ने मद्परदेश राइस्थान जैसे रज्यों में अपने मुझूदा संसदों को विधायक का चुनाव लड़ननी के लिए मैदन में उता रहा था। आज बीजी पी केंदर एक कौर कमीटी के बैठक में सभी उमीदवारों के नाम पर विष्टार से चर्चा होने की उमीद है। माना जा रहे है कि लगबग दो दर्जन से ही जादा उमीदवारों के नाम पहली सूची में सामने आ सकते हैं। अब देखने ही होगा कि आज एक इसके नम पर पार्टी की उमिद्वारों की रूप में मोहर लगती है दिली से टोटल टीवी के लिए ललित नारेन कांडपाल की रिपोर्ट तो अब क्या महामन्थन होगा किस तरीके से उमिद्वारों का चैन होगा तमाम सवाल बरकरार है आप दिविंद्र आज बैठक होनी है बैठक के बाद सीजी के बैठक कलोगी उसमें नाम फाइनल होंगे क्या कुछ पाइटी की रणनीती रह सकती है तमाम चुनोतियां आप बीज़ेपी के सामने प्रदेश में देखने को मिल रहे हैं और पाइटी उससे किस तरीके से पारपाएगी क्या रननीती पाइटी की नजर आ रहे है प्रदेश के जो माहा मंत्री हैं और बड़े नेता रहेंगे कुछ और लोग भी हो सकते हैं जो इंपोर्टेंट है इस मिटिंग के लिहाज से तो आज ये मेरे को लगता है कुछ नामों पर मन्थन कर लिया जाएगा ताकि कोई चूक न रहे या कोई अफसोस बात में ना हो कि ये गल्पी होगी चूकि लोगसभा चुनाव में बीजेपी की साथ ऐसा कुछ हुआ है तो आज मन्थन होगा कुछ उम्हें वारों पर जिनके साथ संकट नहीं है जिनकी टिकेट कलीर है जहां कोई बिवाद या कोई बागावत की कोई जहां से कोई बू नहीं आ रही तो वो सीटों पर मन्थन करके सेंटर एलेक्शन कमिटी केंद्रे चुनाव समीती बीजेपी की कल बैठक होनी है और ये जो लिस्ट आज दी जाईए आगे इनमें से थोड़ा बहुत कांचार्ट हो सकती है ना भी हो तो कल उमीद जताई जारी है कि बीजेपी अपनी पहली सोची जारी कर सकती है इसी वज़ा से जितनी तेज गतिवी दियान चल लिए संगटन के स्तर पर बड़े नेता है हर्याना में साथ लोग लगे हुए है अब ही जो मिटिंग होगी उसके मेरे कुन दा 24 गंटे से पहले अगली मिटिंग होनी है तो पहली सोची जारी हो सकती है और जो लोग बिकेट की लाइन में है दावेदार है एक नहीं चीज जो सामने हम देख रहे हैं कि पूरों सांजदों को रहारे हुए लोग स्वा परतियाशियों को भी पार्टी चुनाव में उतार सकती है परक कर उतारेगी उनकी जमीन मजबूत हो तो इसका मतलब ये भी है कि बीजेपी हर हालत में हैट्रिक माजद चाती है और ये भी ये भी नजब आ रहा है कि कही न कई पार्टी में घबराट है जो एंटी इंकम्बेंसी का फैक्टर है लगता है बीजेपी के पास सबी सीटों पर पूरे मजबूत उमीदवार नहीं है इसी वजह से जो कदावर लेता है जो चलो लोग सभा में हार गए या सांस थे उनको कुछ को उतारा जा सकता है तो मिश्रन होगा मेरे करता है वरिष्ट नेताओं का और यूआ नेताओं का एक मिश्रन हो सकता है नपे सीटों पर मजबूत उमीदवार ना होने की वज़ह से मिश्रन हो लगता है ये फैसला हुआ है कि उन लोगों को भी साथ लेकर चला जाए यूआ चेहरा और अरुभवी दोनों की टीम को मैदान में उतारा जाएगा उमीदवार बतना कर और उमीद करते है कि जैसे अभी मिटिंग होनी है दिल्ली में और कल शाम तक अगली मिटिंग भी हो जाएगी जो केंद्रिया सर पर होनी है और जो फैसला होगा जाए तो पपलिक डूमेन में आसकता है यह भी हो सकता है कि नाम मन्धन के बार फाइनल कर लिए जाए लेकिन बीजेपी चुकि टीक्टों में फाइनल करने में फैसल लेने हमेशा सबसे आगे नहीं तो हो सकता है कुछ नामों का जान कर दिया जाए तो उट सुक्तर सभी की बनी हुई है न कहीं लोगसभा की प्रणामों पर उसका असर पड़ा था विदान सभा चुनाओं में एक कदम फुक फुक कर रख रहे पार्टी क्या रणने थी दिखिए भारती जन्रत पार्टी के हरणा प्रदेश में जो सबसे बड़ी परिशानी है नेताओं के चेरे की लोग प्रियता का घड़ जाना चाहिए वो प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी के नाम पर हरेना के वोटर्स से वोट मांगने का काम हरینہ प्रदेश के विधानसवा चुनाओं में मोधी के चेरे पर वोट मांगने का काम किया जाता था लेकिन इस बार क्या ही से विधानसवा चुनाओं में प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी के चेरे पर हरینہ विधानसवा के लिए वोट मांगा जा सकता है यह सबसे बड़ा सवाल है दूसरी बात है कि घोष्णाओं की बारिश यहाँ पर नायपसिंट सेनी की तरफ से कियी गई लेकिन उन गोष्णाओं का कितना फाइदा भारतिय जनधापारटी को मिलेगा फैदे से मेरा मतलब है कि उन कोशनाओं पर कितना यगीन हरेणा प्रदेश की जनता करने जा रही है ये दूसरा सवाल है तीसरी परिऀशानी एंटिन कम्मधिसी को लेकर है जो एंटिन कम्मधिसी भारती जनता पार्टी के खिलाफ खड़ी हो चुकी है उस एंटिन कम्मधिस किस तर को किस तरी किस से घटाए जाएगा नाइब जिन सेनी अच्छा पर्फोर्मेंस दे रहे थे मनुडलाल खटर के बाद पॉजिटिविटी यहां पर कारेकरता हूं मिलाने का काम कर रहे थे लेकिन चुकि चुनाव अचार सहीता थोड़ा सा पहले या करीब 20-22 दिन कांत जासकता है कि जाधोर के फिर उतारा जा सकता है सुनिता को आप उतारते हैं तो जायज लगता कि ने काट लीक में नोकरी को छोड़ा और उसके बाद आप राधनीती में उनके लिए भविश्चा नहीं चोड़ते हैं तो यहां पर उनके लिए अगर सीट बनाई जाती है उनके उने किसी विदानसभा चुनाम में उतारा जाता है तो जायज लगता है लेकिन डॉक्टर अशोक तबर जो की ल भारती जनाता पार्टी में शामिल होने के साथ ही आप उन्हें लोकसभा का टिकेट दे रहे हैं और लाखो वोटों से हारने के बाद आप उन्हें विदानसभा की टिकेट से नवाज रहे हैं उनके साथ एक बार फिर से पार्टी खड़ी होनी जा रही है तो क्या भारती ज जानसबा चुनाओं में भी आप किसी पुराने कारेकरता का हक चीनने जा रहे हैं और अगर आपके पास पुराना कारेकरता नहीं है तो दस साल में भारती जनता पार्टी के मुख्यमंत्री के तौब पर संगठन चलाने वाले प्रदेशादक्स के तौब पर सुबाज बराला क्या कर रहे थे ओपी धंकर क्या कर रहे थे और अब मोहलाल बडोली क्या कर रहे हैं तो यह सवाल तमाम सामने हैं और तमाम पेचीदा सवाल इस वक्त भारती जनता पार्टी के सामने खड़े हैं अगर लोगसबा के उमिदवारों को जो की चुनाब हार चुके हैं कि इस बार चुनोती कई देखने को मिल रही हैं बाशापूर विधानजबा निर्वाचन शेत्र में भी हमने देखा कि एक सीट पर कई दावेदार दावेदारी पेश कर रहे हैं पूर मुक्य मंति मनुहलाल की OSDB थे जवार यादव और जिलादेश कमल यादव और पूर मंति कि एक सीट पर कईउम इदवार भी पार्टी के लिग चुनोती है उसमें किस तरीके से सटी कंडिडेट जेताओ कंडिडेट पार्टी चुने ये भी पार्टी के लिग बड़ी चुनोती आने वाले समयमे बनता नजर आएगा प्राइस सभी सीटे हैं जहां पर भारतिय अंता पार्टे को इस पर कटनाई का सामना करना पड़ रहा है यह तो सभी राइदिक दनों में यह दूइदा रहती है टिकट तो इको मिलना है चाने वाले बहुत होते हैं और देखे यह भी अभी जीव स्तिती बने कि मनोरला जी अभी करन कमल जो करनार में भारतिय अंता पार्टे कारल है वहां आये थे तो वहां उनको मलब उनकी आने की सूचना मिलते ही कुछ टिकटार थी वहां एकत्र हो गए तो उनको देखते ही मनोरला जी बढ़क गए कि आप यहां क्या करने आए आपने चुनाव लड़ना है तो आप फिल्ड में जाहिए आप यहां क्या करने आए मुझा लेने क्या है पर ये देखे कि बाराती जम्ता पार्टी की कारेकरता बीड के अंदर हैं और कांग्रिस के जितने कारेकरता है कांग्र से तिक तर्ति के बैठके चल रही है चंडिकेर के अंदर मुख्यमंत्री नाइब सैंडिने और प्रतेश अद्यक्षे महुलाल बडोली ने बैठक बुलाई जीला अद्यक्षमी थे विदानसवा सियोजग भी थे विदानसवा परभारी भी थे तो लगबग 600 कारेकरता बुलाए गे तो उसमें से 98 प्रतिशत कारेकरता उपस्तित थे तो ये देखिए बारती अंता पा पाल्टी कासे कर रहे हैं और कांगरेस कितने अति आत्यात विश्वास पड़ी है कांगरेस में अभी फिल्ड में कुछ दिखाई नियरा है कांग्रेस के जो कारेकरता है जो तिक्रारतिय हैं वो दिल्ली के ओर देख नहीं है लेकिन बारते-जन्ता पाल्टी का संग्णाट प्रदेश इंटा पाल्डे के लिए जो स्थिदिया काभी इस पार से दिश्टि से मजबूत है लेकिन फिल्ड में जो है जो सरकार विरोधी ले उसका असर तो दिखाई दे रहा है आज अगर मुख्य मंत्री मुख्य मंत्री जो नैप सेनी और परदेश इद्यक्ष मौलाल बलोडी ने तीन जगे रोड शो किये हैं तो यह सीटे जो तीनों सीटे थी चाहे नरेंगड था चाहे वो चाहे समाल्गा था चाहे पुंडरी थी वहां भारतियानता पार्टी पहले कर दी गई और अब उसके स्तान पर रोड शो किया गया तो जीन के अंदर भारतियानता पार्टी पूरी ताकत लगा रही है जो जो खित्र भारतियानता पार्टी से चूते हैं जहां भारतियानता पार्टी के प्रत्याशी हारे हैं वहां पार्टी अपनी पूरी उर्जा ल राजमितिक सत्ता की दहलीज तक पहुचा सके हर्याणा में तीसरी बार पांच जून को सांसा निरवाची दूए अभी उनको विदानसपा चनौन में कैसे जोगा जा सकता है तो यह तो सिरब बंदर घुड़की ताकि वो अपने परिजनों के लिए टिकट ना माँगे जिए राव इंदर जीत सिंह ने तो कहा दी अपनी बेटी के बारे में की वो अपने भगे का नेड़ना खुद करेंगी। हार गया तो उनके राज़िक भुशे पर परशन चिल लग जाएगा तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि बारते जंदा पार्टी जो सांसद हैं उनके परिजनों को टिकट देने में इतना डिला रवया पनाएगी पार्टी सोच समझ कर फैसरा लेगी इसलिए कहा जा रहा है कि जो राज़िसभा के सांसद हैं लोगसभा के सांसद हैं उनको चुनाओ लड़ा जा सकता है जबकि वास्तव में ऐसा नहीं है ये मातरिक बद्दर गुड़की है मन्थन हो रहा है अभी फाइदा थोड़ा बहुत कहीं न कहीं मिलता है ऐसी मुखी पर तो एक तो चीज ये दूसरा बीजे पीर कॉंग्रेस दो कह रहे हैं कि युवाओं और महिलाओं को ज़्यादा भागीदारी मिलेगी रहुल गांदी को प्रेंका गांदी को हमने सुना है कहते हुए कि 33 पीज ठीक्टे हम विधान सब्दा में भी अरक्षित करेंगे महिलाओं के युवाओं के लिए बहुत साल से कह रहे हैं लेकिन उसको जमीन पर उतारा जाता है नहीं साफ चवी के लोगों को लाया जाए, युवा जोश को आगे बढ़ाया जाए, एक्स्पीरिय morality लोग देयो लेकिन युवा जोश को क्योंकि आगे चलकर जाना है पार्टी को चलाना है लोगों की सेवा करनी है नही Leah और प्रियोग करने बिजेपी को तीसरी बात ये है कि महोल उस तरह का बना हुआ है एक तरफ इनहलो बस्पा का गड़बंदन है अब जेजेपी एसपी का गड़बंदन हो गया अभी आमाधी पार्टी भी कहा है और अभी आमाधी पार्टी के लोग दावा करें कि पांच सितंब अगरा कैसे बढ़ेगा तो कोल में लागतर जो प्रस्थितियां सियासी बने हुई है अजीब तरह का महोल है हाला कि बीजेपी कोंग्रेस सब सग्यादा मेरे को लगता है कि दावेदारी उनके सरकार बनाने की लेकिन जो उलट फेर करने वाले दो गड़बंदन होगे अभ विदान सबा में हम देखते हैं पिछले कई सालों का रिकोर्ड देख लें विदान सबा में 6, 7, 8, 9 तक भी मतलब करीब 6, 9, 10 के बीच इंडिपेंडनेंट भी जीट कराते हैं और ऐसी सितिती में जब बहुमत ना लेकिसी पार्टी को तो एक इंडिपेंडनेंट की पहले कभी हुए नहीं ये भी एक सवाल है इसक्षानियों का सामना भारती जनाता पार्टी को करना बड़ा बार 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 ये भी सुनने को मल रहा था कि भारती जनाता पार्टी के सामने मजबूरी इस कदर बढ़ चूकि एक अपने उमीदवारों को बदलना पड़ेगा बदलने तक की जो नौबत है वो भारतीज जनता पार्टी के सामने खड़ी थी लेकिन बदलने का रिस्क यहाँ पर बीजेपी ने नहीं लिया लेकिन वो नौबत जरूर सामने खड़ी थी मुझे लगता है कि इस बार वो गलती भारते-जनत-अ-पार्टी में नहीं करने वारी अपनी स्टाटर धी अपने पते जो है वो जहार नहीं करेगी भारते-जनत-अ-पार्टी चाहिए कितने भी बड़े चेरें हूं या कितने भी मुझुदा सीम कहां से लडेंगे और तमा अला कि लिस्ट रह भली भारतिय जरनता पार्टी तैक कर ले लेकिन उसे मीडिया में नहीं दिया जाएगा, जग जाहिर नहीं किया जाएगा, उसे आखरी तक रोकने का काम भारतिय जरनता पार्टी के लोग करेंगे, ताकि कॉंगर्स पार्टी में निरने को लेकर जो स्थि किए भी सूरत में सपष्ट ना हो इसे और कि बहुतिक तुरूप से लगता है भारतिर जनता पार्टी पहले नामों को जाहिर करने की गलती नहीं करेगी. जिसकी लाइकिंग फैक्टर है उसको जादे तबज़ो पार्टी देगी? पार्टी जो अपने उमीदवार टैक करेगी, देखे कुछ उमीदवार तो जल्दी तैक हो जाएंगे जिन पर कोई विवाद नहीं है. और ये कुछ पर विवाद है तो वो अंतिम चरण पे फैसला होगा और ये देखे भारतिय जंदा पार्टी अपने उमीदवरों को प्रयाप समय देना चाहती है इस वार जो है भारतिय जंदा पार्टी 2019 वाले गलती नहीं कर रही देखे 2019 के चुनाव में समय में नौला जी न है कि जन्व शीवाद यात्र में अलग-अलग कारेकरम नहीं होने चाहिए तब नौला जी नहीं कहा था इसे वातावरन बनता है लेकिन इस बार जो है भारतिय जंदा पार्टी नहीं कर रही अब जाए रोड शो कर रहे हैं नैब सैनी तो जो टिक्टार्थियं वो एकी गाड़ी में सवार होते हैं अब अलग-अलग कारेकरम नहीं कर रहे हैं अंता पार्टी और देखें जो आन तक उमीदवारों की बात है हर जगे जो है दो-दो-तीन-तीन उमीदवार है लेकिन पार्टी के लिए दूइदा है क्या जो वर्तमान विदायक है उनके खिलाब भ प्रशानियों का सामना करना पड़ रहा है और विदायकों के खिलाब भी अक्रोश है और कई मंतियों के खिलाब भी तो इसलिए बारतिय अंता पार्टी को अत्रिक्त साब दानी बढ़नी है तो इसलिए बारतिय अंता पार्टी फूप कर कदब रख रही है बल्कुल चले नामों पर महर लगती है पहले सुची में किन को दावेदार के रूप में पेश किया जाता है ये देखने वाली बात होगी